आपका सुबह होती है और कोई न कोई स्तीफ़े का एलान होता है दोपार होती है किसी मंत्री का स्तीफ़ा होता है फिर अपरान होता है फिर विधायकों को स्तीफ़ा यह तो प्रति दिन की प्रक्रिया हो गई यह तो यूपी का राजनेति घटना करम जो है वो तेजी से बदल रहा है लेकिन जो दलबदल करके आ रहे हैं जिनको लोग बगावती हैं जिनको लोग कह रहे हैं आप 5 साल बोले नहीं कहा गया है कि सिल जाते होंट कभी गलत को गलत न कह पाए और देखा सुना सब महसूस किया पर बगावत न कर पाए उसके पीछे कारण होते हैं सरकारें और सत्ता का जो चरित्र और स्वरूप सामने आ रहा है उसमें जब तक चुनावल की अचार संगीता नहीं लगती कोई बगावत करने की हिम्मत नहीं कर पाता क्योंकि तमाम उसके उपर जात सुरू हो जाएगी सिकंजा कस जाएगा ये बात आपने महसूस किया होगा कि ये मंतरी जो आज इस्तिफा दे रहे हैं ये राद राद बर छुप छुप कर घूम रहे हैं इनके लिए जहाज आकर ख लाड़े मां ये इतना भागे हैं कैसे कैसे कहा कहा रहे रहे हैं लोग की किसी तरह जान बची रहे पहुंच जाओ सफाद दफ्तर ये वो लोग हैं परिवर्तन लाने के लिए ये कह रहे हैं कि आज हम साथ आए हैं परिवर्तन आए ना आए लेकिन अभी तोरंत उत्तर प् पार्टी की और जा रहे हैं बीजेपी इस नुकसान में है वो बोले ने लेकिन महसूस कर रही है बीजेपी इसकी भरपाई करने की कोशिश भी करेगी लेकिन कैसे होगी क्या चमतकार होगा आज वंतिस सीटों का एलान हो गया अखिलेश के और जैन चोधरी के गड़बंदन क वो नई सीटों पर जैन चोधरी की परत्यासी घोसित हो गए और दस पर अखिलेश यादों के तो अब चुनाओ में कल से न मांकन शुरू हो जाएगा दल बदल की आंदी तेज है एक सो चब्विस भी अधायकों की बात कही जा रही तूटेंगे यह कहा जा रहा है कि रोज एक मंतरी इस्तिफात देगा कब तक देगा कौन देगा बहराल यह देखना होगा रोज लेकिन धरम सिंग सैनी अभी बैठे थे धरम सिंग सैनी की बातें बहुत सारी आपने सुनी लेकिन एक बात सही है कि वह मायती की सरकार में कैबलेट मंतरी थे और वीजेपी में उनका डिमोशन हुआ वह यहां पर राजमंतरी स्वतन परभार बनने को मजबूर रहे और जब उनकी सपत हुई थी आपको याद होगा आस्याना में जो ग्राउंड है बाजपा की सरकार बनी थे उनने इस मार्ट दोया को तो वहां पर भी वह बहुत दुखी थे और उस दुख क तो पांस साल तक नहीं मिटा पाई भाजपा तो सुभाविक है कि धरम सिंग सहनी का हक बनता है अपनी बात कहने का और आप नेताओं में अगर देखेंगे तो जो राजनीद में पैसा कमाने नहीं आये हैं साब सुतरी राजनीद करते हैं उसमें धरम सिंग सहनी जैसे नेत लोग छोड़कर चले गए वो सब ठीक हैं, तमाम सारी समस्याएं आती हैं, देखिए, इज़त, सोहरत, मान, परतिष्ठा, ये सब कभी एक जैसे नहीं रहती हैं, ये सब आनी जाने वाली चीजें हैं, कभी भी दाग लग सकता है, कभी भी आप उच्छिखर पर पहुंच सकत हैं, ये जहां आज हम आप हैं, वहां कल कोई दूसरा था, कल कोई और होगा, तो परिवर्तन संसार का नियम है, जोर तोर से चिला कर परिवर्तन किये जाते रहे हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं, कहते हैं कि पत्ते सिर्फ पत्जल में गिरते हैं, लेकिन नजरों से गिर करने का कोई मौसम नहीं होता तो यह मौसम जो चलना है यह बताओ कि इतनी तादाद में विधायक कैसे छोड़के जा रहे हैं अटलिस्ट उन दोनों को तो बात करनी चाहिए जब कोई दल बहुत बड़ा हो जाता है तो वहां पर गुटबाजी और मनमुटाओ बहुत ज्यादा हावी हो जाता है दिखाई भले न पड़े लेकिन भाजपा में आज ब्यक्तिकत रूप से पेन लेने वाला या सब पर कैसा नेता होना चाहिए जैसे अमिसाज और चाणकी की भूमिका में 2017 में थे आज कोई रूट कर जा रहा है तो मनाय काउन मनाने की जिम्मेदारी किसकी है बीजेपी ने जिन लोगों को पार्टी में लिया उनको पद दिया उनको सम्मान दिया लेकिन सरकार में रहिक है वो लोग तो असंतुष रहेंगे और मौका पाने पर काटेंगे छोड़ेंगे नहीं और बीजेपी को यही समस्या सबसे बड़ी सामने आई है आज उसके साथ इतनी बड़ी सरकार में परचंट बहुमत की कौन ऐसे लोग है जो ब्यक्तिकात रूप से पेन लेकर मंत्रियों को मनाएं विधायकों को मनाएं जाएं फोन करें कोई डैमस कंट्रोल हो ही नहीं रहा है तो आप कैसे बचाएंगे अपने कुनवे को और जिन लोगों के दम पर जिस OBC समाज ने 2017 में पीजेपी की सरकार बनाई 14 साल का सूखा खतम किया आप उनको अगर कोईला कह देंगे था यह सब हार रहे थे कोई काम नहीं किये उनकी पत्नी भी शायद कहीं से उनकी पत्नी मलियाबाद से जय देवी विधायक है वो खुद सांसद हैं देखिए एक आत्मी ने कहा है कि हुनर होगा तो दुनिया कदर करेगी एडिया उठाने से किरदार उचा नहीं हो जाता है बाते बली-बली करने से कुछ नहीं होता है काम बोलता है बेवहार बोलता है लोगों को आपने सम्मान दिया होता तो वो कुछ कम खाकर भी संतोज कर लेते यहां सम्मान और मान की लडाई आ गई और वो लडाई पर आप देखो कि बीजेपी की तरफ से कोई बहुत सिंसिय क्या रिफर्ट नहीं हुआ इन लोगों को मनाने का कोई दिल्ली से आया नहीं मनाने इनको वहां मीटिंग चलती रहे यहां यह सब पाला बदल के समाजवादी होते गए बाई जब एक दूसरे को कोसने की टांक हिचाई हो रही है तो कोई क्यों आयो किसी मनाने यहां बीज लोगों के डीवोशन से आता है और इसके लिए मिसन की तरह काम करना पड़ता है संगलब और संकल्ब के साथ उसका आभाव है और इस आभाव को भले स्विकार करें लेकिन यह बातों कोई कमी सपको चैलेंज्ञ एक आड़ा जायो मेरे साथ सब्सक्राइब नानुंक्त अगर सभाक्ष एसा यह रए हिम्मत बांध उनके साथ तो कुछ नकूर बासा में मेरे से कई बार पहले भी बात्ची टीवी पे इंटर्व्यू पे आये थे पर ऐसे मतलब नहीं बोलते थे आज फुल रंगवाजी में बोल रहे थे बाई आज सहिनी साहब ने पांच साल की अपनी भडास निकाली हां मुझे यह कह सकते हैं क्यूंकि वह चाहते हैं उनको मान सम्मान नहीं मिला वह बड़े लोग लेखा समित के वह चेर मैं रहे उत्तर प्रदेश में कैमिनेट मंतरी का उसमें भी दर्जा होता अभी पक्ष मे तो उनका पत तो बड़ा था लेकिन उनको सम्मान उतना नहीं मिल पाया पर केशो मौरिया के लिए उनके मन में साफ्ट कारनर मुझे दिख रहा था कि सुभाविक है कि जितने लोग छोल कर जा रहे हैं उसमें से कोई केशो मौरिया की खिलाप नहीं बोला या बीजेपी की किसी और अधर लीडर्शिप के खिलाप नहीं बोला अब वो मोदी जी का जो चमतकार था अमीचा का जो मैनेजमेंट था और सुनील बंसल जी वह सा जंता को भी अपनी बात पहुचाने में कठिनाई आ रही है जी विरेंजी जी बीजेपी की गाड़ी क्या ढहलान की ओर है ओभी सी समाज के नेता उससे क्या छिटक रहे हैं अखिलेश यादो क्या उत्तर प्रदेश में सरकार बनाने की ओर बढ़ रहे हैं समाजवादी पा पताती बनाती आदमी को शुकर में रहना या चोड़ना है मैं प्यारकne travelled शुक्रत कोई और नहीं होतार खिंच का कोई अनुरागी नहीं होतार जुट की हधी बगावत है शिखाती पैदाइस से कोई अनुरागी नहीं होता है बहुत बहुत धन्यवाद गर्वन जीरो से ब पोटूपलाब दिक